Hello friends, आज के इस क्लास में आप सभी लोगों का बहुत बहुत स्वागत करते हैं। फ्रेंड्स, आज के इस क्लास में हम लोग पढ़ेंगे कि 5S क्या होता है। आप लोग किसी भी इंस्टीट्यूट में या किसी भी कंपनी में जाते हैं तो सबसे पहले आप लोगों की ट्रेनिंग की जाती है और उस ट्रेनिंग में आप लोग एक टॉपिक ये भी पढ़ते हैं कि 5S। अब ये 5S क्या होता है तो आज इसे इस वीडियो में हम लोग पूरे डिटेल में discuss करेंगे कि 5S क्या होता है, इसका हमारे दैनिक जीवन में क्या लाभ है, कैसे अपने दैनिक जीवन में इसको यूज करके हम अपने सेफ्टी को बढ़ा सकते हैं। तो ये सब सारी चीज़ें बहुत ही इम्पोर्टेंस है, इसे आज के इस वीडियो में हम लोग discuss करने वाले हैं। तो सबसे पहले आप लोगों को मैं बता दूं कि ये जो 5S होता है फ्रेंड्स, एक जापानी वर्ड होता है। जो 5S है, 5S is a जापानी जापानीज वर्ड। 5S is a Japanese words, यानी 5S जो है एक जापानी वर्ड्स है या जापानी शब्द है। इसका जो मतलब है Hindi में या इंग्लिश में जो अदर कंट्री में यूज किया जाता है, तो क्या इसका मतलब होता है। अब आप 5S जो है फ्रेंड्स, यह 5 एस है। First S, second S, third S, fourth S and fifth S. ये जो 5 एस हैं इसका 5 जापानीज वर्ड है। उसके बाद से जिस भी कंट्री में इस 5S को fallow किया जाता है, जिस भी कंपनी में हुआ या जिस भी इंस्टीट्यूट में हुआ, जिस भी जगह पर हुआ, वह अलग-अलग कंट्री के हिसाब से अपना जो इंग्लिश वर्ड्स चूज किया है इस जापानीज वर्ड्स के सेलेक्ट करके। जो पहला एस होता है इसका जापानीज वर्ड होता है सीरी। सेकेंड का जापानीज वर्ड होता है सीटोन एंड थर्ड एस का जापानीज वर्ड होता है सीसो। फोर्थ एस का जापानीज वर्ड होता है सीतसुके, सॉरी सिकेत्सु, सिकेत्सु एंड फिफ्थ एस का जापानीज वर्ड होता है सीतसुके, सीत सीतसुके। ये थे 5 जापानीज वर्ड जो 5S के होते हैं। अब इसका इंग्लिश वर्ड्स क्या होता है, तो सीरी का मतलब होता है सॉर्ट, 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 सॉर्ट मतलब क्या होता है Hindi में, छाटना। इसी को बोलते हैं सेग्रीगेशन।
सेग्रीगेशन मतलब छाटाई करना। इसका जो हिंदी में मतलब होता है सीरी का सॉर्ट या छटाई करना। नेक्स्ट होता है set in order. Set in order मतलब ऑर्डर में व्यवस्थित करना, ऑर्डर में व्यवस्थित करना, जैसे घटते क्रम में या बढ़ते क्रम में, इस तरह के इसे व्यवस्थित करना है, या इसी को बोल सकते हैं everything, everything in its place, everything its places, यानी जो भी जिस जगह पर था उसके अकॉर्डिंग ऑर्डर में किसी भी एक बढ़ते क्रम में या घटते क्रम में ऐसे हम व्यवस्थित कर सकते हैं। नेक्स्ट होता है always keep the work place area neat and clean, इसी को बोलते हैं साइन। साइन मतलब चमकना, यानी जो भी वर्क वर्क प्लेस एरिया होगा उस स्पेस को हमेशा क्या करना है, क्लीनिंग करना है। और क्लीनिंग कैसा करना है, तो क्लीनिंग विथ मीनिंग, इसका मतलब होता है क्लीनिंग विथ मीनिंग, यानी जो भी हम क्लीन कर रहे हैं उसका कोई ना कोई मतलब होना चाहिए, इसे बेकार में नहीं करना है। नेक्स्ट होता है स्टैंडर्डाइज। चौथे एस का मतलब होता है स्टैंडर्डाइज, मतलब एक मानक व्यवस्था जो बनाया गया है उस व्यवस्था के हिसाब से कार्य करना। Maintain high standard of cleanness of work place, यानी जो भी आप कार्य कर रहे हैं वह एक स्टैंडर्ड वे में होना चाहिए, यानी मानक व्यवस्था के अनुसार होना चाहिए, मानक कार्य होना चाहिए, यानी जो भी आप काम कर रहे हैं वह एक स्टैंडर्ड वे में होना चाहिए। और जो लास्ट यस होता है उसका मतलब होता है सित सुखे, और सित सुखे का मतलब है डिसिप्लिन, डिसिप्लिन या इसी को बोलते हैं neat continue improvement, continue improvement, continual improvement, यानी कंटिन्यूअल इंप्रूवमेंट करना है। यानी जो भी कार्य करें, यदि आप इन फोर एस को फॉलो करते हैं तो जो फिफ्थ एस है यह ऐसे ही अपने आप यह फॉलो हो जाएगा। यानी जब आप किसी भी चीज़ को छांट कर रखेंगे, यानी अलग-अलग चीज़ रखेंगे, यदि मान लीजिए कोई ये टेबल का कोई पदार्थ है तो उसे आप ए टेबल में ही रखिए, बी टेबल का है तो बी टेबल में ही रखिए, न कि ए और बी को एक ही मिला दीजिए। नेक्स्ट होता है सेट इन ऑर्डर। ए को, ए टेबल का जो, जो भी पदार्थ है उसे आप एक लाइन में रखिए, जो दूसरे टेबल का है उसे अगले रो में रखिए। सीसो साइन, यानी उस जो भी आपके पास मटेरियल है, जो भी जगह है, उसे आप हमेशा क्लीन करते रहिए। ये नहीं कि एक दिन क्लीन कर दिए फिर दस दिन उसे आप क्लीन नहीं करें, और उसका कुछ मतलब होना चाहिए क्लीन करने का। नेक्स्ट है शीत सुखे, स्टैंडर्डाइज, जो भी आप कर, काम करें उके एक स्टैंडर्ड वे में करना है। नेक्स्ट है सेल्फ डिसिप्लिन, जब आप किसी भी कार्य को डेली करते रहेंगे, जैसे छाटेंगे, हर एक सामान को अपने एक स्टैंडर्ड वे में रखेंगे, जगह को क्लीन करते रहेंगे, और इन सब सारी चीज़ों का यदि आप फॉलो करेंगे तो डिसिप्लिन जो है ऑटोमेटिक मेंटेन हो जाएगा। तो ये होता है 5S। या आप लोगों को वीडियो कैसा लगा आप इसे कमेंट में जरूर बताएं। वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक जरूर करिएगा। चलिए आज के लिए बस इतना ही, मिलते हैं फिर से अगले वीडियो में। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।